भारत बनाम वेस्टइंडीज के बीच दो मैचों की टेस्ट श्रृंखला का पहला मुकाबला बारह जुलाई से शुरू हो गया। आपको बता दें कि डे वन भारत ने वेस्टइंडीज को सिर्फ डेढ़ सौ रनों पर ऑल आउट करते हुए पहले दिन का खेल अस्सी रन पर बिना विकेट गंवाए ही समाप्त किया। वेस्टइंडीज की टीम भारत के आगे पूरी तरह से लड़खड़ाती हुई नजर आ रही है, लेकिन इस मुकाबले में टीम इंडिया उन पर दबदबा बनाने में कायम रही। इस मुकाबले में भारत के दो बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल और ईशान किशन का डेब्यू हुआ। आपको बता दें कि भारतीय सलामी बल्लेबाज shubman gill को हटाकर यशस्वी जायसवाल को सलामी बल्लेबाज के रूप में उतारा गया, लेकिन अब यहां पर यह सवाल खड़ा हो गया है कि यशस्वी जायसवाल को सलामी बल्लेबाज की जिम्मेदारी देकर shubman gill को इस भूमिका से क्यों हटाया गया। तो इस पर बात करते हुए खुद shubman gill ने इसके बारे में जानकारी दी है और बताया कि नंबर तीन पर खेलने के पीछे क्या वजह है। आपको बता दें कि मैच के दौरान ब्रॉडकास्टर से बात करते हुए shubman gill कहते हैं कि भारत ए के लिए खेलते हुए मैंने तीन और चार नंबर पर काफ़ी बैटिंग की है। उन्होंने मुझसे पूछा कि इस सीरीज़ में किस स्थान पर खेलना चाहते हो। मैंने कहा कि नंबर तीन मेरे लिए अच्छी जगह रहेगी। नई गेंद के सामने खेलना हमेशा फ़ायदेमंद होता है। ओपन करते हुए इससे मुझे फ़ायदा होता है। ओपन करने में और नंबर तीन पर खेलने में अंतर है। पारियों के बीच में आपको ज़्यादा ब्रेक मिलता है। आपको बता दें कि हाल ही में shubman gill अपने सबसे बढ़िया दौर से गुजरे हैं। उन्होंने test, one day, T twenty, I P L जैसे सभी प्रारूपों में शतक लगाए हैं। हालांकि डब्ल्यू टी सी के फाइनल मुकाबले में shubman gill का बल्ला दोनों पारियों में खामोश रहा, लेकिन आने वाले समय में shubman gill को एक बड़ा स्टार माना जा रहा है। इस सीरीज में shubman gill से रनों की उम्मीद है। अगर बल्लेबाज इस सीरीज में एक शतक भी जड़ देते हैं तो फिर उनके करियर के लिए ये एक अच्छी बात रहेगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही साथ हमारे YouTube channel Oneindia Hindi को अभी सब्सक्राइब करें।